नमस्कार शिक्षार्थियों, मुक्त बेसिक शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत स्तर क पर कटाई, सिलाई एवं पोशाक निर्माण के कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूँ उर्मी और आज मैं आपको जानकारी दूंगी मशीन के सही तरीके से चलाने की तकनीक की। शिक्षार्थियों, यूँ तो बाज़ार में बहुत अलग-अलग कंपनियों की मशीनें होती हैं, लेकिन आप विचलित मत होइए, क्योंकि हर मशीन के, चाहे वो किसी भी कंपनी की हो, उसके कल पुर्जे जो होते हैं वो एक से होते हैं और उसको चलाने की भी तकनीक एक सी होती है। तो मशीन चलाने जब हम सिलाई करते हैं उससे पहले हमें कुछ क्रियाकलाप करने पड़ते हैं, जैसे हमें सुई को फिट करना पड़ता है। अब शिक्षार्थियों, आपको पता है कि मशीन की सुई जो है वो सिलाई की सुई से अलग होती है। वो ऊपर गोलाकार होती है और नीचे आके नोकीली हो जाती है। वो एक तरफ से गोल होती है और एक तरफ से बिल्कुल चपटी होती है। तो जब हम मशीन में सिलाई सुई को फिट करते हैं तो चपटी वाली तरफ से फिट करते हैं। मशीन में सिलाई फिट करने से पहले हम सुई के गज को ऊपर उठा लेते हैं, जितना भी उसको उठा सकते हैं, और जो चुटकी है उसको ढीला कर देते हैं। ये जो चुटकी है इसको हम ढीला कर देते हैं। उसके बाद हम सुई की जो एकदम फ्लैट वाली साइड है उसको हम इसमें अंदर डालना शुरू करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि सुई वाले गज में एक खांचा होता है, तो हम सुई को उस खांचे में फिट करना शुरू करते हैं। जब एक बार वो फिट हो जाती है तो हम चुटकी को कस देते हैं। उससे क्या होता है, हमारी जो सुई है वो अपनी जगह बैठ जाती है। अब सुई में धागा कैसे भरें हम? सुई के धागा भरने के लिए हम पहले रील को उसकी तीली पर लगाते हैं, उसके बाद उससे धागा खींच लेते हैं। फिर हम ये जो प्लेट्स हैं इनमें धागे को फंसाते हैं और ऊपर कुंडी में से निकालते हैं। कुंडी के बाद उसको इस हुक में से निकालते हुए हम नीचे खींच लेते हैं और बाहरी तरफ से अंदर की तरफ हम सुई का धागा पिरोते हैं।
सुई के धागा पिरोने के बाद हम उसको थोड़ा खींच लेते हैं, जिससे कि तीन चार इंच का धागा बाहर रहे। शिक्षार्थियों, ऐसा करना ज़रूरी है क्योंकि अगर हमने धागा छोटा छोड़ा तो जब हम पहिया घुमाएंगे और मशीन चलाने की प्रक्रिया को शुरू करेंगे तो धागा हमारा निकल जाएगा। तो हमारी सुई फिट हो गई, उसमें धागा कर पिरो दिया हमने। अब हमारा दूसरा आता है कि हम कैसे शटल में या फिरकी में धागा भरें। फिरकी के धागे को भरने से पहले हमें जो गति चक्र पे स्क्रू लगा हुआ है, इस स्क्रू को ढीला करना होता है। इसको ढीला करके हम फिरकी को उसकी तीली में फिट कर देते हैं, बिठा देते हैं और जो उसका ये काला पहिया है रबड़ का, इसको गति चक्र से के पास ले आते हैं, वहाँ पर इसको अटैच कर देते हैं और उसके बाद हम इसका ये जो एक क्लिप आपको दिख रहा है, ये क्लिप लगा देते हैं। अब हमारी फिरकी इस पे फिट हो गई है। अब हम फिर से तीली पर अपनी रील लगाते हैं और थोड़ा धागा खी थोड़ा सा धागा फिरकी में हम अपने हाथ से उसमें लपेट देते हैं। उसके बाद हम मशीन को चलाते हैं। जब हम मशीन को चलाते हैं तो धागा फिरकी में भर जाता है। अब जब धागा फिरकी में भर गया है तो हम उसको उसकी डिबिया में डालते हैं। हमारा नेक्स्ट अगला क्रियाकलाप है कि हम उसको डिबिया में डालते हैं। ये उसकी डिबिया है, इसमें हमने डाल दिया है। अब डिबिया में एक कट होता है, उस कट में से हम धागा तीन चार इंच का बाहर निकाल लेते हैं और फिर ये देखिए धागा खींच लिया हमने। अब फिर हम इस फिर ये डिबिया को शटल में एकदम बिठा देते हैं। जब शटल में एक बार हमारी सही तरीके से डिबिया फिट हो जाती है तो एक कट की आवाज़ आती है, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारी डिबिया जो है वो फिट हो गई है। अब नीचे का धागा ऊपर कैसे लाएं, तो हम सुई के गज को नीचा करते हैं और सुई को जो नीडल प्लेट है उससे नीचे जाने देते हैं और उसके बाद हम धीरे-धीरे उसको ऊपर उठाते हैं। जब हम ऊपर उठाते हैं तो वो अपने साथ नीचे का धागा साथ लेकर आती है। तो हमने ये दो क्रियाकलाप करे, हमने ऊपर का धागा भी, हमने नीचे का धागा भी ऊपर कर लिया और फिर हम इन दोनों धागों को खींचकर पीछे की साइड ले जाते हैं। अब हमारी मशीन जो है वो काम करने के लिए तैयार है। हम इसका स्क्रू जो है वो टाइट कर देते हैं क्योंकि ढीले स्क्रू, स्क्रू में मशीन चलेगी नहीं, तो हम इसको टाइट कर देते हैं या कस देते हैं।
जो शिक्षार्थी पहली बार सिलाई सीख रहे हैं उनके लिए वांछनीय है कि वो पहले कागज़ पर अभ्यास करें, सीधे कपड़े पे ना करें। तो कागज़ पे अभ्यास करने के लिए वो पहले सीधी लाइन पे अभ्यास करें, सीधी सीधी लाइन पे एक कागज़ पर वो अपनी मशीन को चलाएं। उसके बाद वो ज़िग ज़ैग चलाएं, उसके बाद घुमावदार उस पे चलाएं, फिर गोल चलाएं, उनको अभ्यास हो जाएगा। और फिर चौकोर चलाएं। चौकोर में चलाने से उनको कोने बनाने आ जाते हैं। मश-, सिलाई करते वक्त हमें कुछ बातों का बहुत ध्यान रखना है। सिलाई की जो मशीन है, जहां हम बैठे हैं उससे थोड़ी ऊंचाई पे रखी हो। जिस जगह पे हम बैठे हुए हैं उस वहाँ एक गद्दी या एक कुशन रखा हो जिससे कि हमको थकान महसूस ना हो। हमें अपनी कमर सीधी करके रखनी है जिससे कि हमारी रीढ़ की हड्डी और हमारे कंधों में दर्द ना हो। हमें ये बात बहुत ध्यान से देखनी है कि हमने जो सुई ली है वो बिल्कुल सही तरह से फिट हुई है और हमने चुटकी को कस के उ-, कस दिया है जिससे कि सुई ढीली ना हो और बीच में गिर ना जाए। हमें इस बात का भी विशेष ध्यान रखना है कि जो ऊपर और नीचे का धागा है दोनों की जो मोटाई है वो एक होनी चाहिए। अगर धागा जो है वो बराबर की मोटाई का ना हुआ तो हमारे टाँके जो है वो सही नहीं आएंगे। हमें ये भी देखना है कि हमारे धागों की जो कसाव है वो बिल्कुल एक बराबर है, वो आराम से चल रहे हैं। फिर जब हमारी सिलाई खत सिलाई शुरू करने से पहले हम एक गंदे कपड़े को लेकर या पुराने कपड़े को लेकर उस पे सिलाई पहले एक पहली सिलाई मारें। उससे क्या होता है कि अगर अतिरिक्त तेल हमने जो डाला था मशीन में वो रिस, रिस रहा है तो वो उस कपड़े पे आएगा, हमारा नया कपड़ा ख़राब नहीं होगा। सिलाई करते वक्त ये भी ध्यान रखें कि जो ज़्यादा हिस्सा है कपड़े का वो बाहरी तरफ रहे, अंदर की तरफ ना रहे। जब हमारी सिलाई ख़त्म हो गई तो हमें फिर से इस स्क्रू को ढीला करना होगा और घोड़े को नीचे करना होगा और एक कपड़ा लगा देंगे जिससे कि हमारा जो घोड़ा है वो उस पर रेस्ट करे, हमारी जो सुई है वो उस पर रेस्ट करे और सुई का धागा निकाल देंगे। मशीन को हमेशा ढक के रखेंगे। तो शिक्षार्थियों, आज मैंने आपको बताया एक मुख्य तकनीक जिसके तहत हम मशीन को चलाते हैं। मैं आशा करती हूँ कि आप इस जानकारी का लाभ उठाएंगे। मेरी आपको शुभकामनाएं। नमस्कार।